Hello all you beautiful people, देखते हैं आज के दिन के लिए आपके लिए क्या रीडिंग है, क्या गाइडेंस है। हम तीन कार्ड्स पुल करेंगे। आप अपने लिए एक नंबर सोच लीजिए, एक, दो या तीन में से कोई भी एक नंबर सोच लीजिए और उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो भी कार्ड आएगा वो आपके लिए आज के दिन की गाइडेंस है। Okay, so card number one, card number two, card number three. Okay, so जिन्होंने भी कार्ड नंबर वन चूज किया है उनके लिए आज का मैसेज है, it is time to release negativity. So हो सकता है कि किसी भी बात को लेकर आप काफ़ी बिटर हैं, या हो सकता है किसी चीज़ को लेकर गिल्ट रिडन है, या किसी चीज़ को लेकर रिग्रेट फील कर रहे हैं, तो अंदर ही अंदर आपने बहुत ही नेगेटिव फीलिंग्स हार्बर कर रखी हैं और ये जो टाइम है, आज का जो दिन है, वो उस नेगेटिविटी को रिलीज़ करने का है। अगर आप अपने अंदर बिटर फीलिंग्स रखेंगे, रिजेंटमेंट की फीलिंग्स रखेंगे, तो उससे जो है नुकसान आपका खुद का ही होगा। आप अपना खुद का ही जो है मेंटल पीस खो रहे हैं। तो आपके लिए एडवाइस ये है कि अपने अंदर की जो नेगेटिविटी है उसको let go करिए। आज के दिन अगर आप मेडिटेशन करते हैं तो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। जिन्होंने भी कार्ड नंबर टू चूज किया है उनके लिए मैसेज है, it is time to take action. तो हो सकता है कि आप किसी चीज़ पे काफ़ी टाइम से कुछ प्लानिंग कर रहे हैं या कुछ करने की सोच रहे हैं, बट किसी ना किसी वजह से उसको प्रोक्रेस्टिनेट करते रहे हैं। तो आपके लिए एडवाइस ये है कि आज का दिन बहुत अच्छा है इस पे एक्शन लेने का। अगर आप में से कुछ लोग किसी नए काम की शुरुआत करना चाह रहे हैं तो उसके लिए एक बहुत ऑस्पिशियस टाइम है। अगर कहीं जॉब इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो बहुत अच्छा टाइम है। कोई स्टूडेंट्स अगर किसी एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं तो उनके लिए भी अच्छा टाइम है। और कुछ भी अगर आप नया करना चाहते हैं और उसके लिए किसी ऑस्पिशियस दिन की तलाश में है तो आज का दिन उसके लिए बहुत ही शुभ है। अब जिन्होंने कार्ड नंबर तीन चूज किया था उनके लिए गाइडेंस है, your hard work is paying off. तो आपने अब तक जो भी मेहनत की थी, पीछे कुछ टाइम से आप अपने काम में या किसी भी चीज़ में बहुत एफर्ट्स कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे और उसके जो रिजल्ट्स हैं वो आज आपको देखने को मिलेंगे। जो आपका हार्डवर्क है वो अब रंग लाता हुआ दिखाई दे रहा है। उसके जो फ्रूट्स हैं, उसके जो रिजल्ट्स हैं आपको आते हुए दिखाई देंगे। तो आप अपनी कंसिस्टेंट एफर्ट्स को मत छोड़िए, आप अपनी कंसिस्टेंट एफर्ट्स करते रहिए और उसके रिजल्ट्स आपको, जो भी उसका एक अच्छा रिजल्ट आने वाला था वो आज आपको देखने को ज़रूर मिलेगा। तो ये थी आज के दिन के लिए आपकी गाइडेंस। कल फिर आपसे एक नई रीडिंग के साथ फिर मिलूंगी। तब तक के लिए नमस्ते।